हेलो ऎकोग्स एल्कामा यूट्वेश चनल लर रंटी चमाप का स्वगत है आज हम इस वीडियो में डीस्ध करेंगे वरकिंग अप सोलर वाटर हीति़िंग सिस्टम के बारे में कि आखिरी में सोलर वाटर हीति़िंग सिस्टम कैसे काम करता है ठीक है लेकिन इससे पहला आपको समझना होगा कि आखिर में solar water heating system होता क्या है ठीक है देख सकते हैं मैंने नीचे में explain करके बताए ये लिखी हुई क्या है कि solar water heating system एक तरह का device होता है जो सूरी के रोसिनी के सहयोग से पानी को गरम करने का काम करता है ठीक है इसमें उपयोग करते हैं एक तरह का solar thermal collector का उसमें उपयोग किया है ठीक है जब सूरी के रोसिनी इस solar thermal collector पैनल के उपर गिरती है तो black absorbing जो surface होती है जो इसके अंदर फीट की जाती है तो इह क्या क्काम करती है Solar radiation को अपने अंदर absorb कर लेती है उसे एक तरहा का heat में transfer कर देती है और water जो flowing होती है उसको गरम कर देती है और यह जितनी भी water इसको collect कर देती है एक tank में और जो एक तरका insulated tank होती है जो यहाँ पर heat को यहाँ पर लोस जल्दी नहीं करती है इसके अंदर पानी को गरम रखती है ठीके तो इस तर से इसके अंदर क्या सूरी के रोशनी के सजोग से पानी को गरम कर दिया आता है और इसक से कि माल यह कोई restaurant है कोई canteen है कोई guest house है या hotel है या hospital है तो उस जगह पर इसका उपयोग किया आता है कम से कम यह यहाँ पर 100 लिटर से ले कि कम से कम 500 लिटर ते पानी को यह गरम कर सकता है कम से कम 5-8 गंटा के दोरान ठीक है यह सूरी की रोशनी के सजोग से ठीक है इस करते हैं ठीक है इससे मैंने पहले decision कि यह फर्स टाइप जिसको एक तरका हम लोग थर्मो सी फोन solar water heater बोलते हैं ठीक है अगर उसका वीडियो अप नहीं देखे हैं तो आपको डी स्क्राइब मिल जाएंगा ठीक है तो चलिए अब समझते से construction के बारे में कि आखिर में solar water heating system क कैसे concert कियाता है ठीक है अब आखिर में कौन-कौन device इसमें उप्योग करते हैं ठीक है सबसे पहले किया यहां उप्योग करते है solar thermal collector का उप्योग कियाता है एक तरका device होती है जो सूरी के रोशनी को अपने अंदर collect कर लेती है absorb कर लेती है और पानी को गरम करने का काम करती है ठीक है इसमें एक तरका जिग जिग अकार की pipe लगी होती है देख सकता है किस तरचे इसमें pipe लगी होती है ठीक है अब क्या होती है यहां पर उप्योग करते है इसमें एक तरका पानी को यहां पे भीजनी के लिए उप्योग करते है एक तरका hot water tank का उप्योग किया एता है देख सकते हैं किस तर से hot water tank है इसमें एक तरका boiler attach होती है ठीक है यह boiler को एक तरका backup boiler बोलते हैं जब यहां पर हमारा solar thumna collector किसी काम से work नहीं कर रहे हैं तो हम इस backup boiler को उप्योग करते हैं और पानी को गरम करते हैं ठीक है अब क्या होती है यह जो हमारा hot water जो tank होती है इसमें दूगो यहां पर एक तरका pipe लगी होती है जिसको एक तरका पहला बोलते हैं यह pipe को एक तरका cold water inlet pipe बोलते हैं धिक है जिसके सजोग से इसके अदर पानी को भी को भी आती है यहां पर क्या काम करते हैं, सबसे पहले यहां पर पाइप निकलते हैं, जिसको एक तरका cold water pipe बोलेंगे, ठीके जू direct हमारा pump में जाके connect हो जाती है, ठीके, और pump से एक ठोर pipe निकलती है, जो हमारा solar thermal collector में जाके connect हो जाती है, देख सकते हैं किसे से connect हो गई, ठीके, जहां से हमर इसके उपर में उप्योग करते हैं solar therma collector के एक फ़वर pipe निकलती है यह pipe को बोलते है hot water pipe जो हमारा देख सकते की सर्से connect कर दिया आती है वापस हमारा इस यहां पे hot water tank में जिसमें connect कर दिया दिख सकते की सर्से connect हो गई ठीक है अब क्या काम करेंगे यह जो नजय आरी आपके सामने जो pump है हमारा solar therma collector है इसके बीच में एक तरफा controller का उपयोग करते हैं दिख सकते किस तरह से यहां पर पानी को हमारा सप्लाइ करनी है उतनी flow करवाएगी हमारा solar therma collector का सवयोग से ठीक है इसलिकारण यहां पर एक controller का उपयोग की आयता है जो उसे यहां पर sense कर देती है कि हमें कितनी यहां पर पाने को supply करानी कितनी flow करानी है ठीक है तब ही हमारा pump यहां automatic चाली हो जाएगी सबसे पहले क्या होती है इसमें एक तरका क्या काम करते हैं कोल्ड वाटर यहां पर इनलेट पाइप के सवयोग से इसके अंदर पाने को फील कर देते हैं मतल पूरी टंकी को भर देते हैं ठीक है दिख सकते किस तरसे हैं पानी को यहां पर supply करने पाद यह टंकी को फील कर दिये मैं पूरी तरसे भर दी अब क्या काम करेंगे यह आरी आपी से हमें पॉंप को जैसे ही चालू करेंगे तो होट वाटर टेंक में जो होग वाटर भरी वी यह पूरी तरह रिखा थे तो यहा आप flow होगी फोर्स के साथ हमारा pump यहां पर तरस न की तो फॉर्स के साथ पानी को फ़लो करवायागी हमारा solar pou laser collector में ठीके तब चौन की जो लाइट बहलत पड़ घी तो अब क्या होगी जिई जो नजरे आर यह ब्लेक एब्जोर्णिद जो सर्धर बोलते हैं सोलब तर्मर कलेक्टर वह क्या काम करेगी पूरी तरफ कर हीट को अपने अंदर अप्जोर्ब कर लेगी के सब्सक्राइब या के बाद वो heat को क्या काम करेगी transfer कर देगी हमारा जो water flow हो रही है उसमें अंदर ठीक है तो धीरी-धीरी क्या होगी कि हमारा water धीरी-धीरी क्या होगी कि गरम हो जाएगी ठीक है गरम करने के बाद यह क्या काम करेगी धीरी-धीरी हमारा जो पानी है उसको उपर में जो लगी ह हमारा स्पार्ट स्वाइब सर गर्म के पानी हैं फानीट करने से स्ब्सक्राइब पड़ने से स्ब्सक्राइब करके स्ब्सक्राइब लाइट वेट होके घरम होके एक तरगा वाइट होके हमाघ्र आपनीबू कर सकते हैं होट वाटर आंटलेट नश्योग से जहां पर कोई भी आपर आप हम लगा सकते हैं इसके सरयोग से घर का उपयोगी काम के लिए उपयोग कर सकते हैं कोई भी restaurant में कोई केंटीन में कोई भी हाँ पर guest house में कोई भी hotel में hospital में इसके requirement कि हिसाब से hot water का उपयोग किया है थीक है खासकर इसका उप्योग सर्दी के मौसम में उप्योग किया था है इस हमारा solar water heating system का ठीक है तो यह इस तरसे यह working करता है ठीक है और by chance अगर माल यह कहीं बादल किया हुआ हमारा solar thermal collector अगर उसका उप्योग नहीं कर पा रहे हैं तो यहाँ जो उप्योग किया गा बेका बोलर का इसके सर्योग से हम पानी को हाँ पे गरम कर सकते हैं ज्यादा मातरा में कम से कम 100 लिटर तो पानी नॉर्मली इसमें गरम कर सकते हैं हमारा बोलर में भी और इस हमारा solar collector में भी ठीक है यह जो हम उप्योग किया है controller का जो pump और हमारा solar collector में जो लगी वी है जैसी हमारा hot water tank पूरी तरह से गरम पानी हो जाएगी तब ठीक है और हमारा इस तरह से बाद में उप्योग कर सकते हैं यहां पर होट water tank में जो वाटर का ठीक है तो मुझे आसा है कि आपको इसके बारें बढ़ियातर के समझ में आ चुका होगा ठीक है तो वीडियो देखने के लिए थैंक कि यूड़गे जा होगा अपको आपको तेक हैं पारें के बाद में आपको एड़ा के लिए देखने के वाटर रखने के विए प्ले थैंक आपको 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 क्यों ढरते हैं।